हमें अंदाज़ा भी नहीं था कि ये जो किसी के लिए कबाड़ था हमारे लिए सोना बन चुका था। अस्सलाम वालेकुम जी आयानु, मेरा नाम है अनुषा। तो शुरू करते हैं आज का सस्ता तरीन टुटा बजाते रंग बिरंगे मोबाइल चो बनाया गया व्लॉग नंबर 7। नोट, ये व्लॉग नहीं खिचड़ी है, हो सकता है कहीं आपके मुंह में दाल आए और कहीं कच्चे चौल। एग्जाम्पल, कुछ क्लिप तो इस व्लॉग में इतने एचडी हैं, इतने एचडी हैं कि गोरों के कैमरे भी शर्मा जाएं, और कुछ इतने डिगे हुए जैसे नोकिया के बटनों वाले मोबाइल से बनाए गए हों, जो कि आपके मोबाइल को अन्ना करने के साथ साथ आपके दीदों को पेंगा भी कर सकते हैं। तो घबराना नहीं, या तो मोटे शीशे वाली ऐनक लगानी है या अब्बा जी की नजर वाली। औखे होके देखो या सौखे होके, लेकिन हाँ व्लॉग नु मुका के उरे परे होना जे। आज हमने फिर से लगाई हुई थी मशीन, लेकिन इस बार हमने इसमें कपड़े नहीं बल्कि भांडे धोने थे, क्योंकि रात मुझे आया था एक ख्वाब और मैं फिर रही थी किसी की शादी में, और जैसे सुबह आंख खुली तो देखा कि शादी के सारे धोने वाले भांडे कोई हमारे घर रख गया। खैर इन्हें इग्नोर करते हुए मैंने पानी में सर्फ के साथ साथ कपड़ों को डाला और इन्हें धोना शुरू किया। मशीन हमारी महीने में 2-3 बार लगती है। अल्लाह का शुक्र है कि हमारे पास कपड़े मुनासिब से हैं, इन्हें ही धो लेते हैं, इन्हें ही पा लेते हैं, फिर धो लेते हैं, फिर पा लेते हैं, और अल्लाह पाक का एहसान है कि वक्त सोना गुजर जाता है। तो आगे की वीडियो आपको बताएगी कि 4-5 दिन पहले हम मोबाइल के पीछे कितना खज्जल खराब हुए हैं। खैर कपड़े शपड़े धोने के बाद हमने नाश्ता किया, क्योंकि आज मेरे हबी ने लेने जाना था मेरे लिए iPhone 15 Pro Max। असल में मेरी पसली थोड़ी कमजोर है ना, तो जिस दिन मैं मशीन लगाती हूँ मेरे हबी मुझे ज्यादा काम करने नहीं देते। तो यहाँ पर हर बार की तरह मैंने चीटिंग करते हुए ज्यादा केक रस उठाकर फरार होने की कोशिश की, लेकिन मेरे हबी ने पकड़ा और कहा कि मैं बराबर के हिस्से करता हूँ, तुम्हें जो पसंद आए उठा लेना। खैर मैं तो हूँ थोड़ी सी लालची और ज्यादा वाले उठाकर अपनी तरफ किए। अभी मैंने इन्हें खाना शुरू भी नहीं किया था कि मेरे हबी की भी लालच जागी और उन्होंने एक अदा केक रस किडनैप करने का सोचा, लेकिन मैंने इनके करुंडे मारे, इन्हें बचाया और केक रस के साथ साथ इसकी पूरी फैमिली को बचाया और फिर मजे के साथ इन्हें खाया। तो आज से 5-7 दिन पहले मेरे मोबाइल को तुरते तुरते आया अटैक और पड़ गई फुड़की। दोपहर को जब मेरे हबी रोटी खाने आए तो मैंने उनके सामने रोटी की बजाय टेंशन रख दी। वो इस मुसीबतों के पंड को लेकर अपने एक दोस्त के साथ अपने एक दोस्त को चेक कराने निकले। हो सकता है कि आपको इस वीडियो में चारों तरफ धुंध नजर आए, लेकिन सर्दी नहीं है, धूप निकली हुई है, और ये भी मुमकिन है कि कईयों के इस वीडियो में जिन नजर आए। असल में ये कमाल है मेरे हबी के दोस्त के मोबाइल का, जिसका रिजल्ट इतना बॉम्बेस्टिक है, वो चीजें भी दिखा देता है जो कि आम बंदा आम आंखों से देख नहीं सकता। मुझे ये साउंड लगा था तो मैंने सोचा आप लोगों को भी सुना दूं और वीडियो को थोड़ा सा आगे लगा दूं। फाइनली दो सौ चुरंजा किलोमीटर सफर करने के बाद मेरे हबी पहुंचे the prime location of चक्की चौक, नज़द खुलियां वाला प्लस यहाँ वहाँ। यहाँ जाके उन्होंने मोबाइल हवाले किया अपने दोस्त के और बताया कि इसने हमें कितने दुख दे रखे हैं।
ਫੋਨ ਭਾਈ ਭੋਲੇ ਕੀ ਦੱਸ।
अस्सलाम sir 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 hello hello sir hello.
मैंने तो सोचा था कि इसे मच्छर के वाटने से मलेरिया हो गया होगा, जो कि दवाइयाँ टीके से रफा दफा हो जाएगा, लेकिन जैसे उसने इसकी वखियाँ पाड़ी तो उसने कहा कि ये तो बेचारा मर मुक गया जे, इंदी जान छड्डो, क्योंकि ओने दा नहीं जिन्ने ने पैसे खा जाने जे। लेकिन मजबूरी ये थी कि हमारे पास ज्यादा बाबा कायदे आजम नहीं था कि इसे छोड़कर कोई दूसरा मोबाइल ले सके, और साथ ही नखत्ता एक पूरे का पूरा व्लॉग हड़प करके स्वाद पा चुका था। खैर दो तीन घंटे खपने के बाद उसने हमें वक्ती तौर पर चलाने के लिए दिया एक दूसरा मोबाइल और कहा कि कल पता कर लेना कि ये चलेगा या चल बसा है। खैर रात काफी देर हो चुकी थी, मैंने खाने में कुछ नहीं बनाया था और ना ही मेरा कुछ खाने को दिल था, क्योंकि फोन खराब होने की वजह से मैं काफी डीमोटिवेट हो चुकी थी। तो मेरे हबी आते हुए पल्ले पकौड़ियाँ ले आए थे, हमने इसकी दो दो चमचियाँ लगाई, ब्रश किया, रब को याद किया और सो गए। यहाँ पर आपको ये भी बताती चलूँ कि जो फोन हमें चलाने के लिए मिला था उसे पाँच सात मिनट चलाने के बाद मेरे ढिड से दुआएं निकलने लगी अपने पुराने फोन के लिए। वो तो बेचारा मरता मरता भी वीडियो रिकॉर्ड कर जाता था, लेकिन ये वीडियो रिकॉर्ड करते करते ही सो जाता है। अब आगे जो क्लिप ऐड होने हैं वो तीन चार दिन बाद के हैं, क्योंकि मेरे हबी ने मोबाइल को ठीक करवाने के लिए दिन के साथ साथ रात की शिफ्ट्स भी शुरू की, लेकिन दो तीन दिन लगातार दिन रात काम करने के बाद भी इतने पैसे ना हो सके कि हम मोबाइल पर लगाकर उसे ठीक करवा सकें। फिर मेरे हबी को उसके एक दोस्त ने ऑफर करवाई कि हमारे साथ गुजरांवाला चलो, वहाँ पर एक गोदाम की सफाई करनी है और साथ ही साथ सारा सामान लोड करके यहाँ पर लाना है। मेरे हबी ने आओ देखा ना ताओ सुबह काम से छुट्टी की और चल दिए उसके साथ। खैर पूरा दिन और रात लगाकर उन्होंने गोदाम की सफाई की, सामान को ट्रक में लोड किया और अगली सुबह ट्रक के साथ वापस आए। यहाँ आकर उन्होंने सारा सामान अनलोड किया और उसके बदले में उन्हें मिले अल्हम्दुलिल्लाह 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 पूरे तीन हजार रुपए। एक्चुअली ये तीन हजार हमारे लिए तीन लाख से भी ज्यादा थे, क्योंकि इस टाइम थी हमें इनकी बहुत बहुत जरूरत। और अल्लाह पाक का शुक्र है कि अल्लाह पाक ने हमें अपने अलावा किसी का मोहताज नहीं किया। खैर मेहनत करने वालों का रब भी साथ देता है, इसलिए ट्रक में बच गया था कुछ कबाड़, तो उन्होंने कहा इसे भी साफ करो और अपने साथ ले जाओ। खैर मेरे हबी ने जल्दी जल्दी झाड़ू को उठाया और उस कबाड़ को साफ करके बोरे में पाया। खैर रात जब मेरे हबी घर आए तो इनको देखकर मेरी आंखों को सुकून आया। मैंने जल्दी से इनके लिए खाना लगाया और खाना खिलाने के बाद इन्हें दबाया। फिर जैसे ही सुबह हुई तो मेरे हबी उस कबाड़ को लेकर निकले बेचने। हमें अंदाजा भी नहीं था कि ये जो किसी के लिए कबाड़ था हमारे लिए सोना बन चुका था। हमने सोचा था कि ये हजार बारह सौ या पंद्रह सौ का सेल होगा, लेकिन अपने पाक परवरदिगार का शुक्र अदा किस जुबान से करूँ मुझे समझ नहीं आ रहा था, क्योंकि ये सामान पाँच हजार से कुछ पैसे कम का सेल हुआ था। इससे ये साबित हुआ कि अल्लाह पर उम्मीद नहीं बल्कि यकीन रखो, क्योंकि उम्मीद इंसानों से की जाती है। और मेरा पाक परवरदिगार वो सच्चा बादशाह है जो तुमसे कितना भी नाराज हो लेकिन तुम्हारी दुआओं को रद्द नहीं करता। इसके बाद मेरे हबी रिक्शे में बैठे और पहुंचे मोबाइल लेने, जो कि ठीक ठाक फिट फाट अपने पैरों पर खड़ा था। जब उन्होंने मोबाइल लाकर मेरे हाथ में पकड़ाया तो मेरी आंखों में नमी और बुगे पे इतना बड़ा हासा आया कि यकीन मानो मैं तुम लोगों को बता नहीं सकती। तो इन चार दिनों में इतना कुछ हुआ है इस अकेले मोबाइल के पीछे।
क्योंकि भाई साहब ये हमारे लिए 15 Pro Max से भी ऊपर वाला कोई Pro Max हो उससे भी ऊपर की चीज़ है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया मेरे इस Vlog को अपना टाइम देने का। अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज के Vlog को ख़त्म करते हैं इस अच्छी बात के साथ कि अल्लाह ने चाहा तो वो भी हासिल होगा जो कि ला हासिल रहा अब तक, इंशाअल्लाह।